सबी मीडिया के साथियों को बहुत बहुत अमिनन्दन है पार्ति जंता पार्टी के हमारे उबरिश नेता रवी संकर प्रसाद जी एक बहुत ही महत्रपून विशेवे आप लोगों को संभूदित करेंगे मीडिया विभाग के अपने अखिल भारतिये अध्यक्ष संसत सदस्य अधरनी अधिल बर्मनी जी पत्रकार मित्रों आपको सुबह सुबह बुलाया च्छमा के साथ एक महत्रपून विशेवे भारत की अर्थ विवस्था के बारे में भारत की अर्थ विवस्था दुनिया की एक बहुत ही ब्राइट स्पॉट पनी है इंडिन एकोनमी इंटर्निंग इंटो अवरी ब्राइट स्पॉट ग्लोबली और यह हम नहीं कह रहे हैं यह दो-दो रिपोर्ट कह रही है एक स्टैनले मॉर्गन की और एक स्टैनर्ड चार्टर्स इस पर हम बाद में आएंगे लेकिन कल जो जीडीपी का डेटा निकला है उसमें साफ है कि जीडीपी ग्रोथ 22-23 में 7.2 परसंट होगी और जितने विश्यशग्यों ने अपनी अपना विश्यशन दिया था यह सबों से उपर है लेकिन जब मैं एक्सपर्ट की बात करता हूँ तो सभी मामलों पर अपनी राय रखने वाले एक एक्स्टरॉडरी एक्सपर्ट राहुल गांदी की बात मैं कैसे नहीं करूंगा उनका एक बड़ा वाइरल वीडियो है जो पूर्व में RBI के गवर्नर थे उनके साथ वो बात्चित कह रहे हैं कि भारत का एक्सपर्ट स्लो हो रहा है financial year 22-23 में इंडिया recorded the highest ever 770 billion dollar export 770 billion dollar आज तक का highest expert ने क्या कहा कि भारत का export कम हो रहा है दूसरी बात राहुल गांधी और RBI के पूर गवर्नर की बात्चित में क्या आई कि भारत का inflation बढ़ रहा है इस पर मैंने पहले चर्चा की थी भारत की inflation जो है 4.7% lowest in any large economy और UPS है तो half है और तीसरी बात expert राहुल गांधी ने कही थी उस वीडियो में वो public domain में आप देख सकते हैं India would be lucky to grow at 5% भारत भागेशाली होगा अगर 5% growth rate होती है और भारत 7.2% 22-23 में faster than जो expert मैंने चर्चा की मित्र राहुल गांधी विदेश में घूम रहे हैं वो कहते हैं कि मैं नफरत के बाजार में महबत का पैगाम लेके आया हूं राहुल गांधी भारत की विकास यात्रा के खिलाफ आप नफरत का बाजार क्यों पहलाते हैं अविष्वास का बाजार क्यों पहलाते हैं Mr. Rahul Gandhi I wish to respond to your loud claim repeatedly mad that you seek to spread love and affection in an atmosphere of hatred but why you are spreading a market of pessimism of almost open public display of lack of faith in India's development story तो आपका महबत का पैगाम एक बहाना है नरंद मोदी के अगुआई में भारत के विकास के खिलाफ दुनिया में नफरत का बाजार फैलाना आपकी प्रात्मिकता है राहुल गांदी जी आज आपके सारे नफरत के बाजार के जूट को GDP की दरों ने अपने आप में रिजेक्ट किया है यह हम जरूर कहना चाहेंगे मैं तो रिपोर्ट की और चर्चा करूंगा यह मौर्गन लिश्टलने की रिपोर्ट जो आई है उन्हें दस फर्नमेंटल चेंजेज को मेंशन किया कि भारत दस साल में कैसे बदला है और मैं पत्रकार मित्रों को विनमता से कहना चाहूंगा क्रिप्या करके मत भूलिये जो मैं पहले भी बोला हूँ कि UPA सरकार में भारत की एकॉनमी फ्रेजाइल फाइव एकॉनमी थी याद है ना आपको ये भी दुनिया के सारी बड़ी बड़ी एकनॉमिक पावर हूँस बोलते थे और आज भारत की एकॉनमी नरेंद मोदी की अगवाई में वर्ल्ड की टॉप फाइव एकॉनमी है इंगलेंड के आगे बढ़ चुके हैं इसका कारण क्या है और ये कोई दस पॉइंट सिर्फ एक दो के नहीं है टैक्स रिफॉर्म मैसिव इंफ्रास्ट्रक्ट्चर बूम फ्रोड्स तो ब्रॉडबेंड तो रिनीवल एनरजी फॉर्मल एकॉनमी वन नेशन वन टैक्स जीएस्ट डिस्पाइट राहूल गांधी प्रपगंडा क्या बोलते थे जीएस्ट को राहूल गांधी गबर सिंग टैक्स ना बोलते थे अज बताया कि कितना बला सक्सेस हुआ है डिजिटल ट्रांजेक्शन ये मैं मार्वन इस्टनी की रिपोर्ट कह रहा हूं फ्रम फोर पॉइंट फॉर परसेंट इन टुदॉजन सिक्टीन तो सेवेंटिक्स सेवेंटे सिक्स पॉइंट वन परसेंट इन जस्ट सेवरियर्स और क्योंकि थोड़ा इस मामले से मेरा जुरूडने का स्वभागी मिला मोदी जी के निर्देश पर तो आज भारत के इस डिजिटल ट्रांजेक्शन को देख करके बहुत ही अंदर से आत्मिश्वास जगा है देश को और गरीबों को इससे फायदा हुआ है रियल स्टेट रिफॉर्म डीबीटी मॉडल और बैंकिंग इंस अलुड रिफॉर्म यह सारी बात है फोकॉस अन एफडिया वगरा वगरा और इस रिपोर्ट में आगे क्या कहा गया है मनुफैक्ट्रिंग शेर अफ जीडीपी तो राइस बाई फाइब परसेंट इस्पोर्ट मार्केट टू डबल कंजम्शन मार्केट प्रॉफिट भूम कई चीज़े दस पॉइंट उन्होंने मॉगल इस रिपोर्ट में कहा है और आपको हमें एक और रिपोर्ट दिखाना चाहेंगे जो आज के एक पिंक पेपर में लिखा हुआ है ये स्टैनर चार्टर के रिपोर्ट है Indian exports of goods could reach 773 billion by 2030 भारत दुनिया के एक बहुत बड़ी economy का driver बनेगा profit का, growth का, manufacturing का और हमने आपको एक number दिया था कि 14 में भारत में mobile phone 78% बाहर से आता था आज भारत में 100% local manufacturer से सर्व होता है और 90,000 करोड का mobile बाहर एक्सपोर्ट हुआ है last fiscal में और इसके कारण भी आपको बताना चाहूँगा ये एक रोचप कावर है इसलिए कि आप लोगों ने उसको मेडिया में बहुत कवर किया था कि जो आपल की दो दुकान खुले हैं दिल्ली और मुंबई में उसमें जितना सेल हुआ है वो आज तक के हिंदुस्तान के mobile सेल का highest है एक मेंने का जबकि कोई दिवाली मारकेट नहीं है भी हम किसी का किसी कंपनी का यहां प्रमोट करने नहीं बैठे है लेकिन भारत बदल क्या रहा है क्या किसानों की सेवा highest allocation for them क्या 11 करोड किसानों को 6000 दिना एक लाग करोड every year क्या 80 कर लों को खाना खिलाना इत्यादी इत्यादी तो भारत आज गरीबों की चिंता उपेक्षितों की चिंता वंचिनों की चिंता किसानों की चिंता उद्यों की चिंता इंफ्रास्ट्रॉक्चर की चिंता इस बार के बजट में 10 लाग करोड खर्चा हो रहा है आपको मालू है capital expenditure on infrastructure alone तो भारत का सर्व व्यापी सर्व स्परशी आर्थिक विकास है इंडियाज एकोनॉमिक ग्रोथ इस ओल पर्वेसिव इंक्लूसिव ये बहुत बड़ी बात हम कहना चाहेंगे इसलिए आज ये बहुत ही बड़ा दिन है हमारे प्रधान मंतु के अगवाई में जो भारत बदला है उसके लिए और जो sponsored experts हैं उनके सारे predictions गलत साबित हुए और राहूल गांदी जी मैं आपसे अगर आपको उचित लगे तो ये रिपोर्टों को जड़ा खुले मन से पढ़िए कई बार मोदी जी के बारे में कुछ भी होता है तो आपका खुला मन नहीं रहता है इसको एक बार पढ़ेंगे तो एक बार भारत के विकास के बारे में नफरत के बाजार फैलाना बंद करिए यतना ही कहना चाहेंगे I'm open to questions now तो राहूल गांधी क्या आपकी बात हिंदुस्ता में नहीं सुनते हैं क्या क्या आपको विदेश जाके भारत के अलोचना करनी पढ़ती है विदेश में देश के अलोचना कम अपनी बात कहते हैं आप लिकिन आपने भारत की प्रतिभा और भारत की चवी को बदनाम करना राहुल गांधी ने अपना लक्ष पना रखा है विदेश में एक मिट तो यह कोई नहीं बात तो है नहीं जो लंदन में कहा जो जिर्मनी में कहा, जो सिंगापूर में कहा वहीं अमरीका में कह रहा है तो देश न सुनता है न सुनेगा लेकिन इस बात की बहुत पीड़ा है कि जिस तरीके से उन्होंने संसत के बारे में कहा क्या कहा था आज भारत के संसत की वास्तु कला को दुनिया एप्रिशेट कर रहे नहीं संसत को उन्हें क्या कहा था इट इस अ मॉनुमेंट अफ आरोगेंस जूट बोल रहे है राहूल गांधी उनके टेलिफोन की डेटा की बात है आपको मालूम मामला सुप्रीम कोट गया था ना और सुप्रीम कोट ने कहा था कि जिन लोगं को ऐसा लगता है कि उनके फोन का डेटा हैक हो रहा है वो अपना फोन जमा कर दें एक्सपर्ट कमिटी के सामने राहूल गांधी ने कभी हिम्मत की क्या इस तो मैं आपसे कह रहा हूं जब अवसर आता है आपके आरोपों के जाज का तो आप उसमें सहयोग करते नहीं उसमें भाग जाते हैं क्योंकि सच्चाई सामने आ जाएगी जहां तर डेटा प्रोडेक्शन लॉग का सवाल है तो मैं रेकॉर्ड ठीक करना चाहता हूं भारत की नई संसत का इस तरह से तिरसकार करना ये इंस्ट्यूशन का अपमान है चुनाओ आयोग के खिलाफ हलकी बाते करना ये इंस्ट्यूशन का अपमान है सी वी सी के खिलाफ हलकी बाते करना ये इंस्ट्यूशन का अपमान है CAGporter के खिलाफ तूजी घोटाले में इसने कितनी घटिया बात की ये institution का अपमान है और Supreme Court के निनने पर दबाव में लाने की बात करना ये भी institution का अपमान है बात में जब Supreme Court में content होगा तो माफी मांग के आप बाहर आए ये है कॉंग्रेस पार्टी राहुल गांधी के इंस्ट्यूशन का सम्मान जो लगतंद के लिए जरूरी है मीडिया के बारे में वो क्या कहते हैं आप उनके प्रेस में देख चुके हैं मुझे बताने की जरूरत नहीं है एक मिनट और जहां तक हमारे नेता प्रधानमंत्र जी का सवाल है तीनमूर्ती म्यूजियम सिर्फ नहरू जी के लिए रिजर्व था आज जाएए भारत के सारे प्रधानमंत्रियों की वहाँ पर तस्वीर लगी है उनकी उपलग्धिया मताई कही है चरन सिंग हो, देवे गुड़ा हो, नरसिंगा राओ हो, आईके गुजराल हो, गुलजाईर रंदा हो, शास्ति जी हो या नहरू जी इंद्रा गांदी हो, बाचपेई जी हो महा भी तक मोदी जी की नहीं है तो ये हमारे संस्थानों का सम्मान की बात है, जो मोदी जी करते हैं और लास्टली, राश्पती के अभी भाशन पर, दो घंटा राज सभा में मोदी जी को बज़ नहीं दिया गया, कॉंग्रेस के लोंग के द्वारा आपको याद होगा ना, तो ये करते हैं, वो संस्थानों का सम्मान, और बाहर जाके विलाप करते हैं महराष्ट में भाजपा के प्रवक्ता लोग हैं, मैं इतना ही कहूंगा, कश्मीर फाइल्स और किरला स्टोरी फिल्में बनती हैं, तो कुछ लोग को परिशानी होती हैं, वो फिल्में लोग प्रिये भी हो रही हैं, तो जाने दीखे, कुछ लोग उसको बैन कराने भी गए सुप्रीम कोट बन नहीं हो ने दीखा लिए इतो सुप्सक्राइ। This only shows pathological hatred against the Prime Minister. You cannot turn to logic, proper developmental indexes, then you make these comments. मैंने संस्थाओं का विस्तार से जवाब दे दिया, वो अपने दिनों की याद कर रहे हैं, अपने दादी जी, अपने पिता जी, कॉंग्रेस ने किस तरह से कैप्चर कर रखा था, बीजेपी की सरकार मोदी जी के गवाई में लोगतंतर का कितना समान करती है, हम सबी जानते हैं, जल्दी 25 जुन आने वाली है, देखो मितर समस्या दूसरी है, अगर राहूल गांधी को राश्टियास तरफ वोट नहीं मिलता, आगे भी नहीं मिलेगा तो अनिल जी अमनों क्या करें, दर्द वहाँ है, इस दर्द का हमारे पास कोई जवाब नहीं है, बिलकुल कोई स्टटी की ज़रूरत ही नहीं है, राहूल गांधी अपने को एक्स्पोज कर रहे है, आज का विश्या आर्थिक विवस्था पर था, इसलिए मैं बिस से दिक राहूल गांधी को जवाब नहीं दूँगा, the more राहूल गांधी speaks globally, the more he exposes himself. पुशी में. इसा है, कुछ लोग का काम है, कमेंट करना, उनका अधिकार है, नरेंद मोधी की सरकार का उदेश है काम करना, काम को जमीन पर दिखाना, भारत की अर्थवरस्था मजबूत हुई है, इसलिए दोनों global rating agencies इस तरह के टिपाई दे रहे हैं, और वो जमीन पर दिखाई भी पड़ रहा है, दन्यवाद.